नमस्ते dear students, welcome to PT education. My name is Gaurav Gandhi और मैं लेकर आ गया हूं आपके लिए आज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सेशन। दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दा बन गया अब दोस्तों, क्योंकि सारे FARMERS, पंजाब हरियाणा के FARMERS अब इंडियन कैपिटल दिल्ली में जाकर प्रोटेस्ट कर रहे हैं। बहुत बहुत बड़ा प्रोटेस्ट चल रहा है दोस्तों, लाखों लोगों का, और ये बहुत दिनों से चल रहा है। अब ये एक दो दिन की बात नहीं है, ये बहुत टाइम से चल रहा है। तो अब ये जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं वो क्यों हो रहे हैं, ये हमें समझना बहुत बहुत ज़रूरी हो जाता है, not just for exam purposes and but also for general learning and professionally भी आपको बहुत बहुत काम आएगा दोस्तों। तो ये पूरा फार्म लॉ कंट्रोवर्सी क्या है समझने की कोशिश करते हैं। दोनों ही तरफ से, गवर्नमेंट भी और FARMERS भी, दोनों ही भला चाह रहे हैं FARMERS का कि वेलफेयर हो लोगों का, लेकिन दोनों के स्ट्रैटेजीज अलग है और दोनों एक दूसरे को उल्टा जवाब दे रहे हैं और उल्टा कर रहे हैं। FARMERS सोच रहे हैं कि नहीं गवर्नमेंट सही नहीं किया और गवर्नमेंट सोच रहे हैं कि FARMERS सही नहीं कर रहे। सो लेट्स अंडरस्टैंड दोस्तों। सो दोस्तों ये बेसिकली दिल्ली चलो प्रोटेस्ट हो रहा है। आप समझिए दोस्तों, तीन फार्म लॉज आए थे दो महीने पहले, ये पहला, ये दूसरा और ये तीसरा। ये तीन फार्म लॉज जब से आए हैं उसके बाद से ही बहुत प्रोटेस्ट होना शुरू हो गया है, क्योंकि ऐसा बहुत लोगों को लगता है FARMERS को कि वो उनके हित में नहीं है और गवर्नमेंट ज्यादा कॉर्पोरेट्स को फेवर कर रहा है। समझने की कोशिश करते हैं। नाउ नवंबर 26-27 से लेकर आज तक, अक्टूबर दिसंबर की फर्स्ट वीक तक ऐसा हुआ है कि डेढ़ दो लाख लोग, आदमी, औरत, बच्चे सब दिल्ली चलो प्रोटेस्ट में मार्च पे निकल गए हैं। और ये पूरा एमएसपी को लेकर एक झगड़ा है दोस्तों कि एमएसपी शायद हट जाएगा। तो समझने की कोशिश करते हो क्या रहा है। सेंटर ये सोच रहा है दोस्तों कि ये बिल जो है वो प्राइवेट इन्वेस्टमेंट्स को अट्रैक्ट करेगा, जिसके वजह से FARMERS को पूरी छूट होगी कि वो एपीएमसी मंडी में नहीं बट वो ऐसे ही किसी को भी माल बेच सकते हैं, जिससे उन्हें ज्यादा मुनाफा हो सकता है। और FARMERS को ये लगता है कि एपीएमसी अगर आप हटा दोगे और अगर आप एमएसपी हटा दोगे तो होगा ये कि उन्हें एक्सप्लॉयटेशन का झेलना पड़ेगा और कॉर्पोरेट्स जो है वो उनसे उनको एक्सप्लॉइट करना शुरू कर देंगे और कम दाम में उन्हें बेचना पड़ेगा। तो दोस्तों बेसिकली ये पूरा क्या मुद्दा है समझते हैं। ये दोस्तों एक एपीएमसी मंडी है, एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस मार्केट कमेटी। अब आप एक बात समझिए कि अगर FARMERS हैं तो FARMERS को अपना माल, अपना जो उनका फूड ग्रेन वो जो भी उगा रहे हैं, क्रॉप्स उगा रहे हैं, उनका प्राइस डिसाइड कौन करता है? FARMERS को खुद को करना चाहिए, बट ऐसा होता नहीं है दोस्तों। FARMERS आर प्राइस टेकर्स। इसका मतलब क्या है जब FARMERS प्राइस टेकर्स है मतलब उनके पास बार्गेनिंग पावर नहीं होता, क्योंकि हमारे मोस्ट ऑफ द FARMERS के पास बहुत छोटे छोटे लैंड होते हैं और बहुत कम कम प्रोड्यूस करते हैं वो, तो उनके पास वो बार्गेनिंग पावर नहीं बचता। तो उसी के वजह से एक एपीएमसी मंडी आया। अब एपीएमसी मंडी में क्या होता है, गवर्नमेंट रेगुलेट करता है, यहाँ पर सारे प्राइसेस डिसाइड होते हैं और फिर FARMERS यहाँ आकर बेचते हैं इस मंडी में। अब यहाँ प्रॉब्लम क्या है, ज्यादातर आप देखोगे एपीएमसी मंडी में FARMERS होते ही नहीं है, ट्रेडर्स होते हैं, अनलाइसेंस्ड ट्रेडर्स होते हैं। वो यहां पर भाव तोल करते हैं, FARMERS इन ट्रेडर्स को बेचते हैं, ट्रेडर्स एपीएमसी मंडी में कॉर्पोरेट्स को या जिनको भी चाहिए होता है उन्हें बेचते हैं। तो ये जो ट्रेडर्स है ना, यहां पर बहुत बड़ा प्रॉब्लम आ रहा है, क्योंकि ये मिडिल मैन शायद बहुत ज्यादा मुनाफा खुद ले लेते हैं। FARMERS को आज तक दोस्तों सब्सिडाइज रेट में ही पैसे मिल रहे हैं और यहां पर हम तक आते आते दोस्तों ज्यादा हो जाता है प्राइस। तो ये बीच में ट्रेडर्स का बहुत बड़ा प्रॉब्लम था जो समझ में आया, जिसके वजह से एंड एपीएमसी मंडी ज्यादा होते भी नहीं है दोस्तों, चालीस परसेंट एपीएमसी मंडी में बिकता है बस, बाकी साठ परसेंट आज भी ऐसे ही खुले बाजार में बिकता है। बट अब ऐसा हो गया कि farming is not a very remunerative business दोस्तों, तो फार्मिंग से लोग निकलना चाह रहे हैं, चार में से तीन लोग अब फार्मिंग से बाहर निकलना चाह रहे हैं। क्यों? क्योंकि ये अच्छा मॉडल नहीं बन रहा। यही एपीएमसी में ही एमएसपी बन जाता है दोस्तों। अब एमएसपी क्या होता है, गवर्नमेंट पक्का अश्योरिटी देता है कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस इतना तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, अगर इससे ज्यादा में आप बेच सकते हो तो बेच दो, लेकिन नहीं तो इतना आपको मिलेगा ही मिलेगा। तो ये दोस्तों पूरा माजरा है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि एपीएमसी मंडी में भी बहुत प्रॉब्लम है, जिसकी वजह से गवर्नमेंट ने कहा कि अब एपीएमसी मंडी तो रहेगा ही, लेकिन बाहर में भी लोग बेच सकते हैं। तो ये पूरा दोस्तों अभी तक का कहानी है और ये तीन फार्म बिल्स थे। अब प्रॉब्लम ये हुआ है कि ना फार्मर और ना गवर्नमेंट कोई भी रेडी नहीं है ब्लिंक करने को। हो क्या रहा है कि पंजाब और हरियाणा से दिल्ली बहुत सारे लोग वॉक कर करके, मार्च कर करके निकले हैं farmers, and they are protesting against the laws that were passed in September, दो महीने पहले, fearing they take away the promise of a guaranteed sum. वो ये प्रॉमिस कर रहा है कि एमएसपी मिलेगा, लेकिन कहीं पे भी इन राइटिंग लिखा नहीं है कि एमएसपी मिलेगा। तो अगर एमएसपी नहीं मिला FARMERS को तो उन्हें डर है इस बात का कि अगर गवर्नमेंट आगे चलकर FARMERS का ये एमएसपी वाला चीज अगर हटा दे, क्योंकि एपीएमसी तो धीरे धीरे हट रहा है, एपीएमसी का वैल्यू कम हो जाएगा, तो अगर एमएसपी हट गया तो फिर उनको मिनिमम सपोर्ट प्राइस नहीं मिलेगा और बड़े-बड़े कॉर्पोरेट्स इन छोटे-छोटे FARMERS को एक्सप्लॉइट करना शुरू कर देंगे, और अगर एक्सप्लॉइट करेंगे तो उनके पास कोई बार्गेनिंग पावर नहीं बचेगा। तो एक एपीएमसी ही सहारा था और एमएसपी सहारा था जो अब खत्म हो जाएगा। तो इसीलिए farmers are agitating and PM has told that this is there is no deceit behind farm reform laws और वो आपके भलाई के लिए ही है। तो समझते हैं why are the current protest exceptional. ये बहुत एक्सेप्शनल है दोस्तों, क्योंकि ये एक दो दिन के लिए नहीं हो रहा, ये अब महीनों से चल रहा है और ये नेशनल कैपिटल तक पहुंच गए लोग, और पंजाब और हरियाणा के रिचेस्ट क्लास FARMERS वहां पहुंच गए क्योंकि उन्हें एमएसपी खो देने का डर है।
Many believe government did not consult the farmers before making these laws, but बहुत एक्सपर्ट्स ऐसे भी है जो डेकेड से ये लाने की कोशिश कर रहे थे, ये तीन लॉज पास करने की कोशिश कर रहे थे। डिमांड क्या है FARMERS का? फार्मर का डिमांड बहुत सिंपल है, आप एपीएमसी हटाओ मत, एपीएमसी को रेगुलेट करो अंदर ही अंदर। और एक एमएसपी इशू जो है, एमएसपी इशू दोस्तों बेसिकली क्या है कि आप एमएसपी हटाओ मत, एमएसपी को एक लॉ बना दो। गवर्नमेंट बोल रहा है कि हम, हम एमएसपी नहीं हटाएंगे, तो फार्मर बोल रहा है आप लॉ बना दो ना, आप उसमें लिख दो कि आप एमएसपी नहीं हटाओगे, एमएसपी हमेशा रहेगा। यही प्रॉब्लम है। और FARMERS को डर यह है कि they will lose their income. जहां पे प्याज कभी कभी साठ सत्तर अस्सी रुपया किलो में बिकता है, बहुत जगह आठ रुपया किलो में बिकता है दोस्तों। तो FARMERS के पास कोई होल्ड ही नहीं है अपने क्रॉप्स का, और ज्यादा टाइम तक उसको रख भी नहीं सकते, तो ये नेगोशिएटिंग पावर भी नहीं होता FARMERS के पास। A law with an MSP provision will guarantee them a minimum income. और एमएसपी क्या होता है दोस्तों, ये पूरा यहाँ पर एक्सप्लेन किया हुआ है, जस्ट इन केस आपको समझना हो तो आप यहाँ से समझ सकते हो। अब आप यहाँ पर देखिए, इसके वजह से गवर्नमेंट ने क्या किया, गवर्नमेंट ने पिछले बार से इस साल बढ़ा दिया procurement of at MSP. MSP से जो भी वो वीट लेते हैं वो पिछले साल से इस साल बढ़ा दिया। पैडी राइस को भी बढ़ा दिया। क्यों बढ़ा दिया? ताकि लोगों को शांत किया जा सके कि लोगों को लग रहा है कि एमएसपी हट जाएगा, इसलिए इस साल उन्होंने बढ़ा दिया। Punjab is the best in of the state जिसमें मेजर पैडी प्रोक्योरिंग स्टेट्स में से एक आता है पंजाब और हरियाणा, और यहीं से लोग प्रोटेस्ट में निकले हैं। अब आप एक चीज, एक एंगल ध्यान से देखिएगा दोस्तों, ये बहुत इंटरेस्टिंग एंगल है। पंजाब को कहा जाता है कि उन्हें बहुत पैम्पर किया जाता है और जिसकी वजह से पंजाब बहुत फायदा उठा रहा है। अब ये एक डिफरेंट एंगल है, ये क्यों है? आप देखिए पूरे इंडिया में जितना भी वीट प्रोड्यूस हो रहा है, जितना भी प्रोक्योर हो रहा है एमएसपी पे, उसमें से सबसे ज्यादा पंजाब में होता है। आप सोचिए 390 हो रहा है, जिसमें से 130 तो खाली पंजाब, मतलब one third of the of India का प्रोक्योरमेंट कम्स फ्रॉम पंजाब। कितना पैम्पर किया जा रहा है। राइस अगर आप देखोगे तो वन फिफ्थ, एक सौ नौ, पांच सौ बीस, समवेयर अराउंड वन फिफ्थ से भी कम राइस पंजाब से प्रोक्योर किया जाता है। तो पंजाब और हरियाणा को बहुत बहुत ज्यादा पैम्पर किया जा रहा है। इरिगेशन भी अगर आप देखोगे तो पूरे इंडिया में 46.5% एरिया इरिगेटेड है, पंजाब में 99% एरिया इरिगेटेड है। फर्टिलाइजर इलेक्ट्रिक सब्सिडी में भी आप देखोगे तो ये बहुत ज्यादा है, मतलब पंजाब को बहुत ज्यादा पैम्पर किया जा रहा था और इसी वजह से वो प्रोटेस्ट में आए हैं कि उनका वो चीज अब हट ना जाए, उन्हें उसी चीज का डर है। Would the new farm law really work? अब बात ये करते हैं, तो अब बात ये है कि अगर हम एपीएमसी को हटाते हैं तो ये कंपटीशन क्रिएट करेगा जो हर जगह था पहले भी। अब कंपटीशन का अपना पॉजिटिव और नेगेटिव है। एपीएमसी ज्यादातर ना पॉलिटिशियंस और ट्रेडर्स डोमिनेट करके रखते हैं, तो FARMERS को ना ज्यादा फायदा होता नहीं है। और FARMERS के साथ एक और चीज जो अच्छा हुआ, ये तीन बिल्स में जो सेकंड बिल था एसेंशियल्स कमोडिटी वाला, उसमें बेसिकली ये हुआ कि वन स्टेट से दूसरे स्टेट में आप जा नहीं सकते हो अपना माल को लेकर। लेकिन अब वो फार्म लॉ आने के बाद अब आप एक स्टेट से दूसरे स्टेट में भी जाकर बेच सकते हो अपने माल को। उसमें एक चीज़ अच्छा है कि आप एक स्टेट से दूसरे स्टेट जा सकते हो, लेकिन एक चीज़ खराब ये है कि मोस्ट ऑफ आवर फार्मर्स इतने गरीब हैं कि वो एक जगह से दूसरे जगह जाने का खर्चा नहीं उठा सकते। The new laws take away the comfort of an APMC even as it is as it retains MSP. The whole crux of the problem क्या है? फार्मिंग एक्चुअल में अगर ध्यान से देखा जाए दोस्तों तो वो रेम्यूनरेटिव होता ही नहीं है। सबसे ज़्यादा लोग एम्प्लॉयड है फार्मिंग में, लेकिन वो रेम्यूनरेटिव नहीं है, अच्छा पैसा नहीं देता, खाली रिच फार्मर्स है जिनको मिलता है। और एग्रीकल्चर सबसे ज़्यादा रेगुलेटेड है। अगर उसे कंपटीशन में ओपन कर दिया जाए, जैसे अलग अलग सेक्टर्स हैं, तो far too many people are dependent on farming. और अब इट मे बी टाइम कि अब ज़्यादा लोग फार्मिंग में जो लोग हैं अब वो निकल के दूसरे दूसरे सेक्टर में जाना शुरू कर दे। अभी तो सेंटर ने एमएसपी रजीम को डाइल्यूट नहीं किया है और सिर्फ वीट और पैडी में ही एमएसपी चल रहा है, but the centre does not produce procure other crops under MSP. तो ज्यादातर अब बात यह है दोस्तों कि लोग बहुत ज्यादा है और इससे अनप्रोडक्टिव हो रहा है ये पूरा सेक्टर। अब लोगों को निकल कर दूसरे जगह डालना बहुत जरूरी है। कहाँ डाल सकते हैं ये आप बताइएगा दोस्तों। After high level huddle, government reaches out, invites farmers for talks today. अब आज फार्मर्स ने ये कहा है कि अब आप हमारी मन की बात सुनिए। पीएम मोदी बात करते हैं मन की बात की, फार्मर्स कह रहे हैं कि अब आप आइए हमारे साथ बैठिए और मन की बात हमारी समझने की कोशिश करिए, जो आज अब होगा दोस्तों फर्स्ट वीक ऑफ दिसंबर में। Farmers make it clear their demands are not negotiable and they want the MSP thing to be a law, जो जो कि गवर्नमेंट बोल रहा है कि हम लॉ नहीं बनाएंगे और एपीएमसी को वो रखना चाहते हैं। Opposition is misleading farmers on agricultural reforms is what PM Modi says. और वो कह रहे हैं कि हमारा कोई भी नेगेटिव एजेंडा नहीं है यहाँ पर और आपकी भलाई के लिए ही है ये। तो ये पूरा फार्म लॉ कंट्रोवर्सी था दोस्तों। आई होप आपको समझ में आया होगा। दोनों साइड से ही ऐसा है कि दोनों ही एक दूसरे का फायदा सोच रहे हैं, लेकिन एक का स्ट्रैटेजी कुछ अलग है, एक का स्ट्रैटेजी कुछ अलग है। फार्मर्स को ज्यादातर पंजाब और हरियाणा में सबसे ज्यादा प्रॉब्लम ये है क्योंकि वो वर्स्ट अफेक्टेड है, उससे ज्यादा अफेक्टेड और कोई है नहीं, और उनको सबसे ज्यादा पैम्पर किया जा रहा था शायद, और अब वो हट जाएगा। तो ये पूरा फार्म लॉ कंट्रोवर्सी था। आई होप आपको समझ में आया होगा। अगर आपको अच्छा लगा वीडियो तो please please like the video, please share the video और लोगों तक भी पहुंचाइए और ये फार्म लॉ कंट्रोवर्सी उन्हें भी समझ में आए। वाई आर फार्मर्स प्रोटेस्टिंग. अच्छा है फार्मर्स प्रोटेस्ट करें तो आज हमें भी समझ में आ रहा है कि उनकी क्या प्लाइट्स है, उनके क्या पेन पॉइंट्स हैं। दो क्वेश्चन मैं आपके लिए लाया हूं दोस्तों, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सबसे पहला क्वेश्चन आपके कमेंट सेक्शन में बताइएगा अगर आप बता सको तो, कि कोई भी ना एक फिक्स्ड प्राइस नहीं है पूरे इंडिया में अनियन को लेकर या, या कोई भी एक कमोडिटी को लेकर, तो ऐसा क्यों नहीं है? क्या हम एक फेयर प्राइस बना सकते हैं पूरे इंडिया में? तो वो कितना अच्छा होगा। जैसे हमारा कमोडिटी इंडेक्सेस है, एमसीडीएक्स होता है और, और जो सारे होते हैं, क्या हम उसको रेफर करके नहीं बनवा सकते प्राइस? कितना अच्छा होगा अगर वैसा हो तो। एंड नंबर टू, क्या आपको सच में लगता है कि Punjab is being pampered and favoured a lot? Please elucidate, please explain, justify कि ये ट्रू है या नहीं है। ये दो क्वेश्चंस के आंसर भी कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। Thank you so much, I hope आपको अच्छा लगा होगा। These are some useful PT resources from the PT family, make full use of them. This is it from my side. कल फिर मिलेंगे ऐसे ही एक इंटरेस्टिंग सेशन के साथ दोस्तों। अगर अच्छा लगा तो प्लीज प्लीज कमेंट सेक्शन में बताइएगा। Thank you so much, नमस्ते, जय हिंद।